ये है Insta360 One X2। ये एक 360 cam है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो कैमरा है करता क्या है। ये देखिए, इस प्रकार का है ये कैमरा, कॉम्पैक्ट है, लाइट वेट है और यहाँ पर एक 180 डिग्रीज लेंस है और यहाँ पर एक 180 डिग्रीज लेंस है। तो ये जो कैमरा है ये हर जगह से वीडियोस को शूट करता है। मान लीजिए मुझे मेरा सेल्फी शूट करना है, सेल्फी वीडियो शूट करना है, तो मैं ये जो कैमरा है इसे इस प्रकार से प्लेस कर सकता हूँ, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, किसी भी प्रकार से प्लेस कर सकता हूँ। ये हर एंगल से जो वीडियोस है उसे शूट करता है। खाली एक चीज़ का आपको ध्यान देना है कि ये जो कैमरा है इसे आपको इस प्रकार से पकड़ना नहीं है अगर मेरा सेल्फी मैं शूट करना चाहता हूँ तो, क्योंकि ये जो कैमरा है मेरे हाथों को अब शूट करेगा। तो उसके लिए भी एक ऑप्शन अवेलेबल है जो कि जिसे इनविजिबल स्टिक कहा गया है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइप का कैमरा है और मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी लोग इसे ख़रीदना पसंद करेंगे। वैसे ये इतना सस्ता नहीं है, लेकिन एक बार मैं आपको बता दूंगा कि ये जो कैमरा है ये क्या-क्या कर सकता है। अ, मुझे लगता है कि जो प्राइसिंग है बहुत ही बढ़िया है, इतना महंगा नहीं है। देखिए जो 360 camera है मैं पहली बार उपयोग नहीं कर रहा हूँ। पहले भी मैंने ये जो 360 camera है इसका उपयोग किया है, लेकिन उस समय जो सॉफ्टवेयर होते थे और जो कैमरा होता था बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टाइप का होता था। लेकिन अब ये जो Insta360 है ये इतना आसान है कि कोई भी आसानी से अमेजिंग प्रोफेशनल लेवल्स के शॉट शूट कर सकता है। वैसे मैं 360 कैमरे का इतना फ़ैन नहीं हूँ। बेसिकली जो 360 मोड है वो मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है। कुछ सिचुएशंस में मे भी अच्छा लगता होगा, लेकिन ज़्यादा करके मैं वैसा मोड प्रेफर नहीं करता हूँ। लेकिन ये जो 360 camera है ये मुझे कुछ ऐसे ऑप्शंस भी देता है जिससे मैं जो 360 है उसे एक नॉर्मल शॉट की तरह बना सकता हूँ, जो कि अमेजिंग है क्योंकि 360 डिग्रीज में शूट कर रहा है और मैं कोई भी स्पेसिफिक एंगल को चूज़ कर सकता हूँ और ऐसा लगेगा जैसा कि मैं वो जो शॉट है नॉर्मल कैमरे के साथ में शूट कर रहा हूँ। अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा, हाल ही में मैंने जो बाइक है उसका वीडियो बनाया था, तो उसमें भी मैंने यही कैमरे का उपयोग किया था। ये देखिए, ये है वो शॉट जहाँ पर मैंने एक सेल्फी स्टिक का उपयोग किया है, जिसे इनविजिबल सेल्फी स्टिक कहा गया है, तो उसका उपयोग किया है और ऐसा लगता है जैसे कि कोई दूसरा व्यक्ति मेरा वीडियो शूट कर रहा है, जबकि ये जो शॉट है मैंने खुद ने शूट किया हुआ है इस 360 camera के साथ में। अब ये जो शॉट है देखने के बाद कुछ लोगों ने कहा था कि शायद मैंने कोई ड्रोन का उपयोग किया होगा। जी नहीं, मैंने ये जो सेल्फी स्टिक है इसी का ही उपयोग किया था। और अगर मैं जो एंगल है उसे थोड़ा सा चेंज कर दूं तो मुझे देखिए इस प्रकार का शॉट भी मिल जाता है। तो मेरे लिए ये बहुत ही अमेजिंग टाइप का कैमरा है, इसलिए क्योंकि मैं इस प्रकार के शॉट्स, मतलब कि इस प्रकार के अनबिलीवेबल शॉट्स, अपने खुद के शॉट्स मैं शूट कर सकता हूँ। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले इसकी unboxing करके बताता हूँ और साथ में मेरे पास बहुत सारे accessories है, ये देखिए। तो इन जो accessories है इनकी भी मैं आपको unboxing करके बताने वाला हूँ।
देखते रहिए। तो ये देखिए मेरे पास Insta360 One X2 pocket steady camera है, 360 डिग्रीज कैमरा है और साथ में तीन accessories है जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए सबसे पहले जो Insta360 One X2 pocket 360 steady camera है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, इसकी unboxing करके बताता हूँ। तो बॉक्स पर डिटेल्स में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि बॉक्स के अंदर आपको क्या-क्या मिलने वाला है और ये जो कैमरा है इसके फीचर्स क्या है उसके बारे में जानकारी यहाँ पर दिया हुआ है। 5.7K 360 डिग्रीज capture कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, 5.7K में शूट कर सकता है। इसमें steady cam mode दिया हुआ है, मतलब कि बिल्ट इन स्टेबलाइजेशन दिया हुआ है, Flowstate stablisation भी दिया है जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से स्टेबलाइज करता है। इनविजिबल सेल्फी स्टिक का भी ऑप्शन है, आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। ये वाटरप्रूफ है, पानी के अंदर आप इसे लेके जा सकते हैं। और इसका जो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है ये कमाल का है। इसमें बिल्ट इन चार माइक्रोफोन्स दिया हुआ है जो कि 360 डिग्रीज ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और जो डिस्प्ले है वैसे तो छोटा है लेकिन काफ़ी ब्राइट है और हाइपरलैप्स और वॉइस कंट्रोल भी सपोर्ट करता है। तो चलिए ये जो बॉक्स है इसे मैं खोल देता हूँ और आपको बताता हूँ कि बॉक्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। तो बॉक्स में आपको ये Insta360 One X2 camera मिलने वाला है। ये 360 डिग्रीज कैमरा है और देख सकते हैं कि यहाँ पर दो लेंसेज हैं, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। तो ये जो कैमरा है बेसिकली हर एक जगह से वीडियोस को शूट करता है, आपको कहीं पर भी एग्जैक्टली पॉइंट करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी कॉम्पैक्ट है, आप इसे हाथ में पकड़ सकते हैं और लाइट वेट भी है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर ट्राइपॉड को माउंट कर सकते हैं। इसके अलावा जो accessories है उसे भी यहाँ पर आप अटैच कर सकते हैं, जिसके बारे में मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। तो यहाँ पर ये डब्बा है, इसे मैं निकाल देता हूँ। ये एक्सेसरी बॉक्स है और इसके अंदर एक तो आपको ये बुकलेट मिलता है, क्विक स्टार्ट गाइड, और ये है वारंटी कार्ड और वाटरप्रूफ के बारे में जानकारी यहाँ पर दिया हुआ है। एक छोटा सा पाउच दिया हुआ है जिसमें आप इस 360 कैमरे को स्टोर कर सकते हैं। खास करके जो लेंस है इसे आप थोड़ा सा संभाल के रखिए, उसके लिए ये जो केस है ये काफ़ी काम में आ सकता है। इसके अलावा ये देखिए, ये एक सॉफ्ट क्लॉथ दिया हुआ है जो लेंस है उसे साफ़ करने के लिए। और जो आखिरी चीज़ रह गई है बॉक्स के अंदर वो है ये USB to USB type C data cable, जिसका उपयोग करके 360 camera है इसे आप चार्ज कर सकते हैं। तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो आपको इस कैमरे के बॉक्स में मिलती हैं। चलिए अब ये जो दूसरा बॉक्स है इसे मैं आपको खोल के बता देता हूँ। बहुत सारे accessories हैं मेरे पास, तकरीबन तीन accessories. ये है bullet time cord. अब मैं आपको इसकी भी unboxing करके बता देता हूँ। वैसे ये जो कैमरा है इसके साथ में आपको बहुत सारे accessories मिलते हैं, डिपेंड करता है कि आपको किस प्रकार के accessories का रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप जा सकते हैं। तो ये खास करके bullet time cord है जो कि काफ़ी काम में आता है। इसमें ऐसा है कि ये जो भाग आप देख रहे हैं इसे आप जो कैमरा का मैंने जो पॉइंट बताया था यहाँ पर आप इसे इस प्रकार से फिक्स कर सकते हैं।
फ़िलहाल मैं इसे निकाल देता हूँ और इसमें एक्चुअली कॉर्ड दिया हुआ है। ये देखिए, ये जो कॉर्ड है आप इसे इस प्रकार से खींच सकते हैं और जितना आपको लेंथ चाहिए उतना आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और बेसिकली करना ये है कि आपको इसे घुमाना है, क्योंकि ये 360 डिग्रीज कैमरा है, ये हर एंगल से रिकॉर्डिंग करता है, तो इस प्रकार के जो शॉट्स हैं ये काफ़ी काम में आ सकते हैं। वैसे ये जो टाइम कॉर्ड है इसका एक स्पेसिफिक यूज़ के लिए काम आ सकता है, जिसके बारे में मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। फिलहाल बॉक्स में आपको ये मिलता है और साथ में एक यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। अब ये है Bullet Time Bundle. इसमें दो accessories दिया हुआ है। एक तो है ये ट्राइपॉड स्टैंड, ये इनविजिबल सेल्फी स्टिक। तो चलिए मैं इसकी भी आपको unboxing करके बता देता हूँ। वैसे इन प्रोडक्ट्स का प्राइसिंग क्या है उसके बारे में जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आपको इन accessories के बारे में जानकारी मिल जाएगी। जो मेन प्रोडक्ट है कैमरा, उसका प्राइस मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। फिलहाल ये देखिए बॉक्स में आपको ये स्टैंड मिलता है, ट्राइपॉड स्टैंड, तो इसे आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ये सेल्फी स्टिक दिया हुआ है, ये देखिए इस प्रकार का है ये सेल्फी स्टिक, इसे आप एक्सटेंड कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से ये एक्सटेंड हो जाता है और ये इतना एक्सटेंड हो गया है, चेयर तक जा रहा है। अब ये जो स्टिक है इसे आप, ये जो भाग दिया हुआ है ट्राइपॉड स्टैंड का भाग, इसे आप इस प्रकार से यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं और इसे घुमा भी सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से। तो इस प्रकार से भी आप अमेजिंग शॉट्स शूट कर पाएंगे इस 360 camera के साथ में। तो बॉक्स में इसके अलावा ये यूज़र मैनुअल भी दिया हुआ है। और जो आखिरी प्रोडक्ट रह गया है वो है ये Extended Edition selfie stick. अब ये जो स्टिक है ये 300 सेंटीमीटर्स का है, काफ़ी लंबा स्टिक है और ये जो स्टिक है बहुत सारे सिचुएशंस में काम में आ सकता है। अगर आप इस स्टिक को फुली एक्सटेंड करेंगे तो आपको अमेजिंग शॉट्स मिल सकते हैं। ऐसा लगेगा जैसे कि आपने जो शॉट है वो ड्रोन से शूट किया हुआ है। तो चलिए इसकी भी मैं आपको unboxing करके बता देता हूँ। ये देखिए बॉक्स में ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये एक्सटेंडेबल पाउच है और पाउच के अंदर ये स्टिक दिया हुआ है। ये देखिए इतना साइज़ का है ये स्टिक, लेकिन ये 300 सेंटीमीटर्स तक एक्सटेंड होता है। तो इसको यूज़ कैसा करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो स्टिक है ये देखिए यहाँ पर, यहाँ से ये शुरुआत होती है इसकी, और जब आप इसे एक्सटेंड करते हैं, जैसे कि अब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ये पॉइंट पे आने के बाद आप इसे थोड़ा सा इस प्रकार से घुमा सकते हैं, यहाँ पर ये टाइट हो जाता है। तो इसी प्रकार से आप फिर से ये जो भाग है इसे एक्सटेंड कीजिए और एक पॉइंट पे आने के बाद जो उसका नेक्स्ट भाग है वो आ जाता है और यहाँ पर आप थोड़ा सा इसे एक्सटेंड करेंगे तो यहाँ पर ये टाइट हो जाता है। तो इसी प्रकार से आप इस स्टिक को एक्सटेंड कर सकते हैं। बहुत ही लंबा स्टिक है और मैं इसे पूरा खोल देता हूँ और आपको बताता हूँ कि इसका जो लेंथ है तकरीबन कितना है। अब इसका लेंथ बहुत ही ज़्यादा है, ये देखिए यहाँ पर दीवार तक पहुँच गया है और अभी भी काफ़ी बाकी है। मुझे पता नहीं कि मैं इसे यहाँ पर आपको दिखा पाऊँगा कि नहीं। ये देखिए, इससे आप समझ गए होंगे कि ये जो स्टिक है कितना लंबा है। और दोस्तों ये भी इनविजिबल स्टिक है। जब आप इस प्रकार के इनविजिबल स्टिक का उपयोग करते हैं तो जो आउटपुट है काफ़ी अमेजिंग आता है। तो ये देखिए, ये है Insta360 One X2 pocket steady cam और ये जो भाग है इसे आप इस प्रकार से रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बैटरी दिया हुआ है, बैटरी का साइज़ है काफ़ी बड़ा है और आपको बढ़िया बैटरी बैकअप भी मिल जाता है। ये जो बैटरी कंपार्टमेंट है यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें इस तरफ, तो यहाँ पर मैंने माइक्रो एसडी कार्ड डाला हुआ है। अब क्योंकि ये Insta360 5.7K में शूट कर सकता है तो बेहतर होगा कि आप किसी बढ़िया क्वालिटी के माइक्रो एसडी कार्ड का उपयोग करें। जब कभी आपको ये बैटरी को अंदर डालना है तो चेक कर लीजिए जो पॉइंट्स है वो मैच होना चाहिए और इस प्रकार से आप पुश कर सकते हैं। ये देखिए अब ये लॉक हो गया है। यहाँ पर बटन दिया हुआ है, इस बटन को प्रेस करते ही जो कैमरा है ऑन हो जाएगा। एक बार प्रेस करेंगे ऑन हो जाएगा। और ये जो बटन यहाँ पर दिया हुआ है ये रिकॉर्डिंग बटन है, प्रेस कीजिए रिकॉर्ड करेगा, प्रेस कीजिए ऑफ हो जाएगा। और ये जो स्क्रीन है सर्कुलर स्क्रीन दिया हुआ है, ये टच स्क्रीन है, ये देखिए। तो यहाँ पे देखिए आपको इस प्रकार से मेनू ऑप्शंस मिलते हैं, bullet time, time shift, time lapse, HDR mode. Yes, HDR में भी आप 360 डिग्रीज शूट कर सकते हैं और स्टैंडर्ड मोड दिया हुआ है। अगर आपको स्टिल फोटोज़ शूट करना है तो उसके लिए यहाँ पर ये देखिए स्टिल फोटोज़ का ऑप्शन है। एचडीआर में स्टिल फोटोज़ कर सकते हैं। बर्स्ट मोड है, इंटरवल, नाइट शॉट्स का ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और ये देखिए यहाँ पर मैं शिफ्ट करता हूँ वीडियो मोड में और एक और यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है जो कि स्टार लैप्स और P1 करके ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ से ही आप बहुत कुछ सेटअप कर सकते हैं और शूट कर सकते हैं। इसके अलावा जो एप्लीकेशन दिया हुआ है Insta360, उसका भी आप बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और जो सॉफ्टवेयर है कमाल का है। यह है Insta360 सॉफ्टवेयर जहाँ पर आप एडिटिंग कर सकते हैं। और ये देखिए इस प्रकार के वीडियोस आप इस 360 camera के साथ में शूट कर सकते हैं। काफ़ी अमेजिंग है। अब मैं आपको ये शॉट बताता हूँ जो कि मैंने इसी Insta360 से शूट किया हुआ है। ये देखिए इस प्रकार से आप एफएक्स कर सकते हैं। इसके लिए मैंने सिर्फ ये कैमरे का उपयोग किया है। कैमरे ने ही ऑटोमेटिकली जो एडिटिंग वर्क है, जो स्विच वर्क है, वो कर दिया है। अगर आपको याद होगा मैंने बाइक के ऊपर एक वीडियो बनाया था, तो ये देखिए ये है वो वीडियो। और ये देखिए इस प्रकार से जो 360 डिग्रीज़ है हर जगह से ये रिकॉर्ड करता है। तो मुझे जो एंगल चाहिए मैं उसे सेलेक्ट कर सकता हूँ और जो फाइनल वीडियो है वो इस प्रकार का बना सकता हूँ। तो ऐसे प्रकार के शॉट्स के लिए भी ये काफ़ी काम में आ सकता है। ये देखिए, तो ये है Insta360 One X2 steady camera. Amazing type के वीडियोस शूट कर सकता है और ख़ास करके 5.7K में 360 डिग्रीज शूट कर सकता है, मतलब कि 4K रेजोल्यूशन से थोड़ा ज़्यादा। सबसे पहले तो स्टेबलाइजेशन की बात करूं तो इसमें बिल्ट इन बढ़िया सा स्टेबलाइजेशन दिया हुआ है, तो आपको स्टेबलाइजेशन को लेके चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही स्मूथ फुटेज आपको मिलने वाला है। और अगर आपके पास इस प्रकार के accessories हैं, ये है Bullet Time Cord. ये जो कॉर्ड है इसे आप इस प्रकार से घुमा सकते हैं। वैसे जो सेल्फी स्टिक है कॉम्बो जो मैंने आपको बताया था, उससे भी आप इस प्रकार के शॉट्स शूट कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार के शॉट, तो इस कॉर्ड से भी आप शूट कर सकते हैं, लेकिन कॉर्ड का एडवांटेज ये है कि आप इस प्रकार के मूवमेंट्स कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस प्रकार के मूवमेंट्स भी कर सकते हैं। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको कॉर्ड के साथ में मिल जाता है, जो कि स्टिक के साथ में पॉसिबल नहीं है। लेकिन जो ये स्टिक है, Extended Edition selfie stick, ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। अब ये जो स्टिक है, इसे अगर आप फुल्ली एक्सटेंड कर देंगे तो एक तरह से आपको ड्रोन टाइप का इफेक्ट मिल सकता है, क्योंकि ये जो कैमरा है काफ़ी ऊपर तक चले जाता है। वैसे जो Bullet Time Bundle है ये भी काफ़ी सिचुएशंस के लिए काफ़ी है। अगर आपने मेरा जो बाइक का वीडियो देखा होगा उसमें मैंने ये जो स्टिक है इसी का ही उपयोग किया है। अच्छी बात यह है कि ये वाटरप्रूफ है, पानी के अंदर आप इसे लेके जा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और ख़ास करके जो सॉफ्टवेयर है Insta360, ये अमेजिंग सॉफ्टवेयर है। मोस्ट ऑफ द टाइम आप इस सॉफ्टवेयर पर ही काम करने वाले हैं और जो फाइनल प्रोडक्ट है मे बी आपका जो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है उसमें आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा करके जो ऐप है स्मार्टफोन पर उस पर ही आप एडिटिंग करने वाले हैं। वैसे ये जो Insta360 है इसका एप्लीकेशन भी अवेलेबल है विंडोज़ और मैक के लिए, लेकिन मैं ज़्यादा करके जो स्मार्टफोन ऐप है उसका उपयोग करता हूँ। इसमें 4 बिल्ट इन माइक्रोफोन्स दिया हुआ है और ये 360 डिग्रीज ऑडियो को रिकॉर्ड करते हैं। जो माइक्रोफोन है इसकी क्वालिटी ऑसम लेवल की है और कुछ अमेजिंग मोड्स दिया हुआ है, जैसे कि फ्लाई मोड, जिससे आप इस प्रकार के शॉट्स शूट कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अमेजिंग है और इन्हें शूट करना बहुत ही आसान है। आपको शायद लग रहा होगा कि इसमें बहुत सारा एडिटिंग वर्क होगा, लेकिन एडिटिंग वर्क बिल्कुल भी नहीं है। इस Insta360 One X2 steady cam जो है इसकी बैटरी लाइफ भी काफ़ी बढ़िया है। अब बैटरी लाइफ डिपेंड करता है कि आप किस मोड में शूट कर रहे हैं। अगर आप 5.7 के मोड में शूट कर रहे हैं तो जो बैटरी है जल्दी ड्रेन हो जाएगा, लेकिन इन जनरल जो बैटरी लाइफ है काफ़ी अच्छी है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका जो प्राइसिंग है ये क्या है। इसका प्राइसिंग है 41,999 रुपीज़। जैसा कि मैंने कहा प्राइसिंग ज़्यादा है, लेकिन ये जो कैमरा है कमाल का है, जो कि मैंने आपको बता दिया। अमेजिंग टाइप के शॉट्स शूट कर सकता है, मल्टीपल एंगल्स आपको एक ही शॉट में मिल जाते हैं, तो काफ़ी सिचुएशंस में ये काम में आ सकता है। तो मुझे लगता है कि इसका जो प्राइसिंग है 41,999 रुपीज़, ये अच्छा है अगर आप ये सारी चीज़ों को कंसिडर करें तो। वैसे जो accessories है अगर आप इसे ख़रीदते हैं तो हर एक accessories का जो कॉस्टिंग है वो अलग पड़ने वाला है। अब accessories का कॉस्ट क्या है और कहाँ से आप इस कैमरे को ख़रीद सकते हैं, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों ये Insta360 One X2 steady cam आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।